को अन तक जरूर देखना वीडियो को इसकी इप मत करना इसको क्या-क्या इसके अंदर फेसिलिटीज मिलता है इस वीडियो में हम पूरा जानेंगे सो गैस पहले ही हमें कुछ नॉइस की तरफ से वलकम नोट मिल जाता है इस पर लिखा है नॉइस यूर ग्रेटफुल करके सो इसको हम रखते है अभी साइड में चलते है आगे की तरफ यहाँ पर हमें एक बुक मिलता है जिस पर स्मार्ट वाच से रिलेटेड काफी सारा इंफोर्मिशन आपको इसके अंदर मिल जाएगा चले इसको भी रखते है साइड में और यहाँ पर हमें एक स्टीकर जिया जाता है जिसको हम कहीं पर भी चिपका के रख सकते हैं सो हमारा में प्रोड़क्ट कुछ इस तरह से मिलता है काफी अच्छा पेकिंग है सो गैस चलिए फटाफट से इसको अन्बॉक्सिंग करके इसको अन करते हैं सो गैस काफी अच्छी तरह से ये लोगों ने डिलिवर किया है डिस्प्ले के उपर बहुत ही ज्यादा स्टीकर डाल के दिया जाता है ताकि हमारा आइटेम्स डेमेज ना हो डिस्प्ले पर कुछी भी तरह का प्रोब्लेम ना हो सो गैस पहले ही मुझे अच्छा लगने लगा है आगे क्या होगा पता नहीं आगर हम डिस्प्ले के बात करें तो काफी सॉफ्ट है और डिस्पले काफी अच्छा है ब्लेक कलर का सो बहुत ही अच्छा है मैं आप लोगों को सजेस्ट करूंगा कि आप अगर स्मार्ट वाच ओर्डर कर रहे हैं तो फ्लिप कार्ड पर कीजिएगा क्योंकि फ्लिप कार्ड पर अभी ओफर चल रहा है अगर हम बेल्ट की बात करें तो काफी अच्छा मिलता है और ये पुरी की पुरी रबर का है चाहे तो आप चेंज भी कर सकते हो सो यहाँ पर हमें चार्जर का केवल दिया जाता है चार्जर आपको खरीदना पड़ेगा चार्जर नहीं मिलता है अगर हम इसकी लंबाई की बात करें तो ये मिनिमाम हाफ मीटर ही होगा और यहाँ पर हमें चार्जर का पिन मिलता है जो पूरी तरह से मेगनेट लगा हुआ है आटोमेटिक स्मार्ट वाच से कनेक्ट हो जाता है और यहाँ पर भी हमें बिल्कुल ही यूनिक तरह से चार्जर का पिन देखना को मिलता है और यहाँ पर भी मेगनेट लगा हुआ है जो आटोमेटिकली चिपक जाता है अब बात करते हैं कि इस पर हमें क्या-क्या फेसलिटीस देखना को मिलता है हमारा जो स्मार्ट वाच है वो 1.69 टाच स्क्रेन है और यहाँ पर कॉल का फेसलिटीस है 7 डेज बेटरी लाइफ है और यहाँ पर ब्लाड मोनिटर मिलता है हार्ट रेट मोनिटर मिलता है और स्पोर्ट मोड भी मिल जाता है अगर हम इसके MRP की बात करें तो यह 4,999 रूपीस लिका है आपको इसको ओन करने के लिए सिंपल सा तरीका है बटन में प्रेस करें रखें यह ओन हो जाएगा और जल्दी से जल्दी चलिए हम इसको मोड़ी से कनेट कर लेते हैं कैसा कनेट करना है यह आपको वीडियो के अंग तक जरूर मिल जाएगा यहाँ पर हमें सेटिंग मिलता है बाइबरेशन, कॉल, रिंग, बाइबरेशन सब पुछ यहाँ पर मिलता है आपको कौन सा कौन सा चाहिए आप देखकर चोईस कर लिजिएगा और यहाँ पर आपको हार्ट ट्रट मिलता है, बोडी टेमपरिचर मिलता है और चार्डजर का पीन देखने को मिलता है अगर हम इसकी साइड की बात करें तो यह काफी अच्छा है अगर आप गोर से देख सकते हैं यहाँ पर नॉइस का लोगो भी दिया गया है तो काफी अच्छा लगा मेरे को, आप लोगों को कैसा लगा, कमेंट करकर जरूर बताइएगा तो गैस चलिए फटाफ़ोट से, हम मॉबाइल से कनेट कर लेते हैं मॉबाइल में कनेट करने के लिए आपको सिम्बल सा प्लैस्टोर में एक एप डाउनलूट करना है इप का नाम है Noise Fit तो गैस डाउनलूट करने के बाद में आपको सिम्बल सा ओपन कर लेना है तोड़े देर टाइम लेगा, ओपन होने के बाद में आपको इस पर कर देना है टिक करके Continue पर क्लिक कर देना है आपको कुछ इस तरह से देखने को मिलेगा फिर से करदना है आपको continue इसके बाद में आपका जो भी email ID होगा उससे आप connect कर ले email ID connect करने के बाद में आपका mobile number मांगेगा mobile number इंटर करने के बाद में continue करना है और इसके बाद में आपको एक verification के लिए OTP मांगेगा OTP इंटर करने के बाद में आपको simple सा करना है continue continue पर click करने के बाद में आपको location मिलेगा location को करना है allow करने के बाद में आपका smart watch का name देखने को मिलेगा और आपको simple सा उस name पर press करना है और automatically connect हो जाएगा so guys आप लोग देख सकते हो कि हमारा smart watch पूरी तरह से ready हो चुका है connect हो चुका है mobile के साथ में और सबसे अच्छी बात यह है कि हमें यहाँ पर 8 contact number safe करने के लिए मिलता है आप mobile एक जगा पर रखके smart watch से photo भी खीच सकते हो so guys यहाँ पर हमारा photo click हो चुका है so guys क्यासा लगा आपको यह noise